हलो फ्रेंड्स वेल्कम टो स्टाइल ऑफ क्रेटिविटी आज आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं कुछ आपके लिए बहुत नई सी चीज लेके आई हूँ जो कि हम ग्लेटर शीट से बनाएंगे और इसके लिए हमें दो कलर की ग्लेटर शीट की जरूरत रहेगी औ और इसके लिए मैंने दो कलर के ही ग्रीन कलर की ग्लेटर शीट से लिए हैं जिसके हम लीव्स बनाएंगे कुछ मोती लिए हैं हमने और यह इनका मैं आपको पूरा नापा बताऊंगी और अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो मेरी आपसे रिक् की तो आप description box में भी links देख सकते हैं और नहीं तो end screen पर भी आप मिल जाएगी आपको playlist तो चलिए वीडियो हम बहुत special है सुन्दर है शुरू करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक color के तीन circles चाहिए तो जो सबसे बड़ा circle है वो 8 cm का है उससे छोटा जो है वो 6 cm का है और उससे छोटा जो है वो 5 cm का है यह हमने तीनो जो circles काटे हैं वो हमने yellow color के काटे हैं कि आप देख सकते हैं इस तरीके से और इसी तरीके से जो हमने pink color के काटे हैं वो मैंने 6.5 वाला लिया है एक और एक जो है वो उससे छोटा है वो है 3.5 cm का तो इस तरीके से आप ले सकते हैं और जो बीच वाला था वो 5 cm का था तो इस तरीके से हमने 6.5 cm और 5 cm और 3.5 cm के सरकल हमने ले लिए हैं अब इसके लिए जो हमने लीफ बनाई है उस का विनापा मैंने लिखा है यह 4.5 cm की लंबाई में हैं और 2.5 cm की चड़ाई में हैं यह आपके को टोटल करता है किसी भी तरीके की ले सकते हैं जिसी भी आपको पसंद हो 49 पास टारीखीय आप चाहे सकते हैं अब यह से हमने इसमें आपEric दहां कि मैंने मान वानती होगा और हमेनом टॉपीया होगा कि हमेने तरीके से फिर दूसरी साइट से हाफ किया है इन दोनों एंस को मिलाके और फिर हमने इसको माक किया है इस तरीके से हम सारी साइट से इसको हाफ करके और इसमें माक कर लेंगे हम पैंसल से करेंगे जिससे की वह बहुत जादा विजिबल नहीं रहता है और यह इस तरीके से हम यह मार्क कर लेंगे, मार्क करने के बाद हमने इन सारे सर्कल्स में ही मार्क कर लेना है, अब मार्क करने के बाद हम उल्टी साइड से ही, ग्लिटर साइड से नहीं, दूसरी साइड से ही, हम इसमें बहुत छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे, कि पूरे सर्कल में हमने कट लगने हैं और इसी तरीके से हम सारे सर्कल कट लगा लेंगे जिससे कि हमारा डिजाइन बड़ी असानी से भाझ जाएगा कि इसके लिए हम को पू की भी जरूरत रहीगी क्योंकि हमें जो फूल चिपकाने हैं वो हम hot glue gun से ही चिपकाएंगे इसके लिए हमें press की भी जरूरत रहेगी iron बोलते हैं जो हम कपणों पर प्रेस करते हैं उसकी भी हमें जरूरत रहेगी तो और हम मैंने इसमें मोती लगाए हैं मोती की जगा आप कुछ भी लगा सकते हैं जो भी design आपके पास available है और आप ये मेरी वीडियो पूरी end तक देखिएगा जिससे आपको ये पूरा full अच्छे से कैसे लगाना है ये भी आपको समझा जाएगा देखिए ये इस तरीके से cut लग गए हैं इसमें जो हमने छोटे cut लगाए हैं उसके बाद जो हमने pencil से mark किया था अब हम उन cuts तक भी काट लेंगे इनको हम पूरा end तक नहीं काटेंगे इसको जोड़ा हुआ छोड़ेंगे थोड़ा सा जिससे कि हमारा full की shape आ सके इसमें तो आप इसको पूरा cut ना करें एक ही मैं आपको cut करके दिखा रही ही हूँ और फिर आप उसी हिसाब से इसको cut करेंगे देखिए मैंने इतना ही cut किया है पाकी का जोड़ा हुआ है सारा इसका देखिए जो हमने सबसे बड़ा बला फूल लिया था हम सबसे पहले उसको लेंगे और उस पर हम गम लगा देंगे बीच में और उससे छोटे वाले साइज को हम इसमें फिट कर देंगे और पैटल्स को हम थोड़ा थ हुपसूर्ती है वोती नहीं आएगी फिर हम इससे छोटा वाला लगाएंगे इसमें इसके साथ भी हम यही करेंगे कि जो इसकी पैटल्स हमने एंबोस की है वो हमारी अच्छे से दिखाई दें डिस्पले हों अच्छे से और फिर इसके बीच में हम एक मोती जो हमने लिया है सुन्दर सा उसका ध्यान रखेंगे छेद हमेशा साइड बे रहें इस तरीके से हम इसमें मोती भी लगा देंगे ऐसे हम बड़े वाले का करेंगे इस तरीके से हो जाए लिए और इसके बीच में पिर हम एक मोती लगाएंगे मोती फिर हम ध्यान रखेंगी हमारा जो इसमें जो मोती बाला होता है पोच्छन शेद वाला पोच्छन वा साइड मे रहेए यह हमारी लग चुकी है अब हम आज ये जो खिलिप होती है जिस को ह झूरे में भी लगाते हैं कई वर बालों में भी साइट में लगाते हैं डिपेंड करता है कि आप इसकी तरिके से यूजze करे हैं इसमें हम पीछे और ड्डू गम लगाके और यह बड़ा वला फूर पेस्ट करेंगे psychic सब्सक्राइब अच्छे से इसको प्रैस कर देंगे जिसे कि खुबसूर्ती इसकी बरकरा रहीगी और इसके बाद हम फिर यह जो छोटा वाला फूल है उसको लगाएंगे हम यह जो हमने कट लगा लिये हैं उसके बाद हम पैंसिल यूज करेंगे इसको पकड़ने के लिए पैंसिल को हम बीच में रखेंगे और इसको हम प्रेस पे लगाएंगे प्रेस पे लगाने के बाद, हम इसको थोड़ा-थोड़ा गुमाएंगे, ताकि हमारा सारा जितना भी हमारा पैर्टल्स पर नहीं है इसकी, वो एम्बोस हो जाएंगे, हमारी गरम करने से, आप थोड़ा ध्यान से करिएगा, प्रेस गरम रहती है। तो आपको touch नहीं करना है, हल्के-हल्के हाथ से आपको इसको जाएगा देखेए, ये हमारी emboss होगई है हम इनको थोड़ा-थोड़ा शेफ देदेंगे, हाथ से इसी तरीके से हम सारी पैटल्स को कर लेंगे इस तरीके की शेफ हम दे लेंगे मैं आपको एक और करके दिखा देती हूँ तापके आपको समँज आ जाए कि आप कैसे करना है इसको हम राउड राउन घूर्पेंगे प्रेस पर रखकर और यह प्रेस पर रखने के साथ ही एम्बोस होना शुरू हो जाती है गोल गोल होना शुरू हो जाती है थोड़ा सा फूलने लग जाती है अगर अपनी भाशा में कहेंगे तो यह फूलने लग जाती है दिखें यह फूलने लग गई है आप जब करम होती है तब ही आप इनको शेप देदीजे अगर आप शेप तब ही नहीं देंगे तो यह ठंडी होके फिर ठीक नहीं आएगी शेप में यह जो हमने पैटल की शेप काटी थी इसको हम ट्रिम करेंगे थोड़ा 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 ट्रिम कैसे करेंगे हम पहले स्लांट करेंगे और फिर हम स्लांट काटेंगे तेड़ा तो आप जितनी बड़ी परती चाहें उतनी बड़ी आप लगा सकते हैं नापा मैंने आपको बताया ही था अगर आप उस नापे की बनाना चाहते हैं तो यह सेम साइज आपका बन जाएगा यह आप उल्टी साइट से भी कर सकते हैं सीधी साइट से भी कर सकते हैं थोड़ी सा पर नहीं आ पाई कि आपकी देखिए इस तरीके से पत्ती दिखाई देखिए अब हम पत्ती पेस्ट करेंगे यह हमने ग्लू लगाया और एक हमने लाइट पत्ती लगाई है तो हम दूसरी साइड इसमें हम डाप पत्ती लगाएंगे इसका कॉमिनेशन बहुत अच्छा लगेगा देखने में ऐसी हम इसमें पीछे की साइड लगाएंगे एक हम डाप लगाएंगे पत्ती को और एक हम लाइट लगाएंगे यह ऐसे दिखाई देखा और एक पत्ती हम आगे लगाएंगे जिससे हमारा ये पूरा खुबसूरत सा फूल के साथ हमारा ये तैयार हो जाएगा देखें कितना खुबसूरत लग रहा है जब आप ये बालो में लगाएंगें बहुत खुबसूरत लगता है पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद Thank you very much.